तो लिखेंगे चैप्टर का नाम, बिल्कुल सिंपल चैप्टर। टारगेट ये है कि कल ये खत्म। लेवरेज मतलब क्या होता है? रिस्क। दो तीन टाइप का रिस्क होता है, एक बिजनेस रिस्क होता है और एक फाइनेंशियल रिस्क होता है। जैसे दो बिजनेस, एक है रियल एस्टेट और एक है प्रोविजन शॉप। कौन से बिजनेस में ज़्यादा रिस्क? Real estate. कौन से बिजनेस में ज़्यादा प्रॉफिट है? अगर बिका तो, बिका तो मतलब यार बिजनेस कर रहे तो बिके, बिका तो बहुत प्रॉफिट, रिस्क भी ज़्यादा है, और जो रिस्क है उसका नाम है बिजनेस रिस्क। जिस कंपनी में डेट ज़्यादा होता है उसको कौन सा रिस्क बोलते हैं? Financial risk. वही मैं पढ़ाने वाला हूँ, ऑलरेडी सब पता हुआ है, बस लिवरेज मतलब वही रिस्क होता है। अ, क्योंकि पहला जो पहला घंटा है जो हम पढ़ेंगे, अगर मैं बहुत ज़्यादा थियोरी में जाऊंगा तो सिर्फ मैं भर बचूंगा, बाकी सब सो चुके होंगे। तो मेरी कोशिश ये करेगी, सुबह का यही इश्यू है, तो कोशिश ये करूँगी कि मैं आपका टाइम पास करते हुए पढ़ाऊँ, ठीक? चलो, या three types of leverage. First operating leverage को बोला जाता है बिजनेस। कभी कभी ना ऑपरेटिंग लेवरेज की जगह ना वो बोल देता कैलकुलेट बिजनेस रिस्क। तो वैसे तो हम ऑपरेटिंग लेवरेज ही कैलकुलेट करते हैं। सेकंड फाइनेंशियल लेवरेज को क्या बोला जाता है? फाइनेंस रिस्क मतलब। और थर्ड कौन सा है? कंबाइंड लेवरेज। इसको क्या बोलते हैं? Total risk.
बर्बादी का सबसे समझ रहा। हाँ, मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं क्लास ओपन करूँ पचपड़ी नाका में। तो मैंने क्या किया, रेंट पे ले लिया, और रेंट भी बहुत बड़ी बिल्डिंग, मतलब एक लाख रुपया महीना, फिक्स कॉस्ट हो गया, ये तो देना ही देना है, चाहे बच्चे कितने भी। पर फर्नीचर भी अच्छा चाहिए यार, फर्नीचर के बैंक से पैसा उधार ले लिया, मैंने कहा इंटरेस्ट दूंगा, और वो भी ले लिया फर्नीचर। मतलब आप घुसोगे ना क्लास में, ऐसा लगेगा कहाँ आ गए यार हम लोग, सर बच्चे नहीं आ रहे, बर्बाद। अब कितना पेमेंट मुझे करना ही करना है, एक तो रेंट का भी देना है और बैंक वाले को भी देना है। This is combined risk. कुछ है नहीं है कि लेवरेज में कुछ स्पेशल है, कोई फॉर्मूला, कोई फॉर्मूला नहीं है, बस यही करना, कॉमन सेंस लगाना, काम करना। फर्स्ट लिखोगे ऑपरेटिंग लेवरेज, ऑपरेट एग्जाम्पल, एग्जाम्पल से कर रहे हैं। तो आप सीए बन गए हैं मान लो, और मैं हूँ आपका क्लाइंट। ऐसा मसाला लगा के पढ़ाना पड़ेगा मुझे, मजबूरी। मैं आपका क्लाइंट, मैं आपके ऑफिस में आया, मैं कहता हूँ सीए साहब मुझको ना फैक्ट्री खरीदना, बिजनेस खरीदना है, मेरे साथ साथ लिखते जाना, मुझे आंसर चाहिए आपसे बिना लेवरेज पढ़े, तभी मजा आएगा। सर एक बिजनेस हमारा है मालवीय रोड में, मतलब बिजनेस ए लिख दो भाई, और ये आ गया बी। और सर अभी जो बिजनेस चल रहा है, जो प्रोडक्शन होता क्या फुल कैपेसिटी में होता? नहीं, अभी नहीं हो रहा। ये अभी जो सेल्स कर रहे हैं ना, सेल्स, ये एक हज़ार यूनिट सेल्स करते हैं, एक हज़ार यूनिट्स बनाकर बेचते हैं, और सर कितने के हिसाब से? सौ रुपए के हिसाब से। तो बताओ इसका सेल्स कितना होता है? एक लाख। और इनका भी एक हज़ार यूनिट सौ के हिसाब से बेचते, एक ही जैसा प्रोडक्ट है, वही कैलकुलेटर। तो क्या अलग-अलग प्राइस हो सकता है? आर्बिट्रेज हो जाएगा। हाँ, आप समझ में आया? अगर अलग-अलग प्राइस होगा तो आर्बिट्रेज हो जाएगा, समझ में आ गया? अगर ये एक सौ बीस में बेच रहा है, एक सौ बीस में इधर बिक रहा है, कस्टमर खड़े हैं तो आप यहाँ से खरीदोगे, दुकान के सामने खड़े हो जाओगे, एक सौ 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 सौ, क्योंकि एक, आप समझ रहे हो ना क्या कहना चाहता हूँ। आप आर्बिट्रेज कर लोगे, कहाँ से खरीदोगे?
ए से कहाँ बेचोगे? बी में। या आर्बिट्रेज आएगा एमएम में, आगे एमएम थियोरी होने वाला बचा हुआ है अपना। कहाँ से खरीदोगे? ए से। और कहाँ बेचोगे? बी में। तो क्या आप कौन हो? आपका नाम मैंने क्या बोला? आर्बिट्रेज। थोड़ा सा टेक्निकल बोल रहा हूँ। क्या ये आर्बिट्रेज खत्म हो जाएगा? हाँ सुनो, कहाँ का डिमांड बढ़ेगा? एक का प्राइस क्या होगा? सौ से बढ़ेगा। ये वाला क्या होगा प्राइस? 120 या उससे कम होगा भाई, तो मेंटेन होगा ना। तो आर्बिट्रेज ना खत्म हो जाता है। और कौन खत्म करता है ये आर्बिट्रेज? आर्बिट्रेजर। आपका नाम है आर्बिट्रेजर। सर ये वहां पढ़ेंगे ना यार, अभी इतना टेक्निकल क्यों बना रहे हैं इसको, ठीक है। तो ये शेयर मार्केट का शेयर मार्केट अभी एमएम में पढ़ना वाला है यही, एक लाख एक करोड़। अभी बड़ा अच्छा बिजनेस चल रहा है, दोनों का सेलिंग प्राइस सेम है। क्या बना रहा है सर ये लोग? कैलकुलेटर, ठीक है, कैलकुलेटर बना रहा है। माइनस क्या करेंगे? वेरिएबल कॉस्ट। वेरिएबल कॉस्ट समझते हो ना सब लोग? एक हजार यूनिट्स इनटू चालीस, कितना आ गया? और एक हजार सत्तर, सत्तर हजार। तो जो माइनस करने पे आएगा उसका नाम क्या रहेगा? कंट्रीब्यूशन। बोलो कितना, कितना आ गया? साठ हजार यहाँ और तीस हजार यहाँ। माइनस क्या करना है? Fix cost. सवाल ये है कि सर कैलकुलेटर तो वही बन रहा है, एक जगह वेरिएबल कॉस्ट कितना है चालीस और एक जगह कितना है सत्तर। आगे फिक्स कॉस्ट पहले लिख लो, मैं करवाऊंगा करवाऊंगा ये क्यों वजह। सर फिक्स कॉस्ट ले लीजिए पचास हजार और यहाँ फिक्स कॉस्ट ले लीजिए दस हजार। बोलो कितना आ गया? सॉरी यहाँ बीस हजार ले लो, बराबर रहने दो। यहाँ कितना आ गया? दस हजार। दस हजार नाम बोलो। ईबीआईटी को और क्या बोलते हैं? ऑपरेटिंग प्रॉफिट। कॉस्ट पता है, मार्जिनल कॉस्टिंग। कुछ बीईपी निकलते थे, कैसे निकलते थे? Fix cost divided by contribution per unit. Break even point का मतलब क्या होता था? नो प्रॉफिट नो लॉस। अब सवाल है प्रॉफिट का मतलब प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कि प्रॉफिट बिफोर टैक्स? कौन सा वाला?
सर उससे हमको मतलब नहीं है, प्रॉफिट जीरो होना चाहिए। ईबीआईटी जीरो कि profit zero, operating profit zero, EBIT zero. Cost में उसके नीचे जाते ही नहीं हो आप, यहीं रुक जाते हो। इसकी बात है, इसको बोलते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट, ईबीआईटी। हे भगवान, मार्जिनल कॉस्टिंग बढ़ा है, क्या बात कर, ईबीआईटी जीरो होना चाहिए, ये जीरो होना, ठीक है। नया रायपुर देखा है कोई? <laughs> सुनना। आ, मान लो ये बिजनेस है नया रायपुर में, नया रायपुर, और ये मेन मार्केट में पब्लिक यहाँ बहुत ज़्यादा है, लेबर से हम काम करवाते हैं, तो यहाँ लेबर क्या यहीं की यहीं आ जाते हैं तो कितना रुपया लगता है, चालीस। और यहाँ से वहाँ जाते हैं तो ज़्यादा पैसे लेंगे, कितना ले रहे हैं, सत्तर। अब हमने फैक्ट्री रेंट पे भी लेकर, दोनों रेंट पे चल रही है, यहाँ रेंट है पचास, रायपुर के अंदर सस्ते में काम चल गया। तो बात इतनी है कि फिक्स कॉस्ट इसका ज़्यादा है, सॉरी वेरिएबल कॉस्ट ज़्यादा है, फिक्स कॉस्ट क्या है, कम। अब सीए साहब मुझे बस इतना बताओ, मैं सोच रहा हूँ यार फैक्ट्री खरीदता हूँ, सवाल ये है कि कौन सा वाला खरीदूं, ए कि बी? दोनों में एक जैसा एसेट, बी या ए। सबसे पहले एक, एक सिंपल सी बात ये है, <clears throat> अब पूछना ये लोग काम के <laughs> छोड़ो, अब पूछना, मैं ऐसा बोलूँगा ये लोग काम क्यों क्या, क्या करते हैं पता भी है, तो फिर मुझे याद आ जाता कुछ और, <laughs> तो आगे बात करूँगा। अब मुझे इतना बता दो कि अगर, अगर आप पूछ रहे हो कि सर आपको लग क्या रहा है कि आप कुछ अच्छा काम, मैंने कहा यार ये तो अभी कम कैपेसिटी में काम हो रहा, मैं तो बढ़ाऊँगा, और मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो यूनिट्स बना के बेच रहा है ना, ये दोनों छोड़ो, मैं दोनों में से एक खरीद रहा हूँ, मैं बीस परसेंट से बढ़ा दूँगा। सेल्स जो है ना एक हजार, एक हजार की जगह कितना कर दूँगा, बारह सौ। सेलिंग प्राइस तो नहीं बढ़ा सकते, सेल्स बढ़ाई देंगे बारह सौ। अगर बारह सौ यूनिट से बनाता हूँ तो प्लीज सीए साहब ये बताओ इसमें ज्यादा प्रॉफिट आएगा कि इसमें, कि दोनों में बराबर आएगा? तो प्यार से लिखो फिर, जब ये नहीं मालूम तो मतलब लिखना, लेवरेज पढ़ा ही नहीं है, लिखोगे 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 स्टार लगाकर। हाँ, चाहे मैं ना बस इतना चाहे ये करूँ चाहे ये करूँ, एक हजार की जगह कितना आ जाएगा, बारह सौ। बारह सौ यूनिट्स अगर मैं करता हूँ तो इसमें और इसमें सेल्स तो बड़ा, प्रॉफिट बराबर आना चाहिए ना, क्या अलग अलग आएगा, किसमें ज्यादा आएगा?
नहीं, रीजन नहीं चाहिए, रीजन तो मैं बताऊंगा ना यार। ये वापस फिर से कैलकुलेट करना पड़ेगा क्योंकि बनाना तो पड़ेगा स्टेटमेंट, ए में ही आएगा, तो लिखो स्टार लगाकर, if if sales increases, इस स्टेटमेंट तो आपको इतना आएगा लीवरेज बाय कितने परसेंट से बढ़ा है पक्का ना, ट्वेंटी पर, then calculate new PIT both business. हाँ ये बजते रहना चाहिए। फिर से प्यार से स्टेटमेंट बना रहे हो, आपके लिए बना दूं? बनाओ बनाओ बनाओ, बनाओ। याद रखना पूरे लेवरेज में आप सेलिंग प्राइस बिल्कुल नहीं बढ़ाएंगे, सिर्फ यूनिट से बढ़ेगा। और यूनिट से बढ़ेगा तो क्या वेरिएबल कॉस्ट भी बढ़ेगा? यस, जिस रेशियो में यूनिट उस रेशियो। बता सकते हो वेरिएबल कॉस्ट कितने परसेंट से बढ़ा, तो कंट्रीब्यूशन कितने परसेंट से बढ़ा? क्या बढ़ेगा? जो भी पूछ रहा हूँ सब चीजों, सब चीज। मेरा क्वेश्चन बस इतना है कि जिस रेशियो में सेल्स बढ़ता है क्या उसी रेशियो में कंट्रीब्यूशन बढ़ेगा? सेल्स अगर बीस परसेंट से बढ़ा तो कंट्रीब्यूशन भी बीस परसेंट से बढ़ेगा। देखो एक जबरदस्त फॉर्मूला आने वाला, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी, बहुत सोच समझ के आएगा, वो एकदम से नहीं आएगा, पहले करो करो इसको। आ गया? चलो बता दो कितना आया। बाईस हजार।
और सोलह। क्या ये भी बढ़ा? यस। और ये भी बढ़ा, पर कौन सा ज़्यादा स्पीड से? ये वाला। उसकी वजह फिक्स कॉस्ट ज़्यादा है, बट सवाल बस उतना ही है। आप खूब प्रोडक्शन करोगे, मैं जो स्टेटमेंट बोल रहा हूँ बड़ा इंपॉर्टेंट है। आप कितना भी प्रोडक्शन आप कम करोगे तो पचास हजार देना है, अगर एक हजार यूनिट बनाओगे तो भी पचास ही देना है, दो हजार बनाओगे तो भी पचास हजार ही देना है। तो जितना ज्यादा करोगे उतना तो आप अपने जेब कंट्रीब्यूशन आपका आपके जेब में जाएगा। पचास तो एक बार फिक्स हो गया। इसलिए अगर आप ज्यादा यूनिट्स बनाकर बेच सकते हो तो फिक्स कॉस्ट अच्छा कि बुरा? अगर आप ज्यादा यूनिट्स बना के, अगर मेरे पास एक देखो ना यार, मैं पढ़ा ऐसे समझ में आएगा आपको ना, पैसों की बात सीधी सीधी समझ में। मैं वही क्लास दो ऑप्शन थे, या तो रेंट पे लूँ एक लाख रुपया, या तो नाम नहीं लूँगा, वहाँ मैं कमीशन पे बेसिस के बात कर लूँ कि यार इतने बच्चे आए, बच्चों के हिसाब से मुझको कमीशन दे देना। क्या अच्छा डिपेंड करता है बच्चों पर। अगर बच्चे बहुत सारे आ रहे हैं, ऑनलाइन भी चल रहे हैं जबरदस्त, खुद का मतलब रेंट देना ठीक है, पर सुनो ना सर अभी रुक जाओ, पता लगा <laughs> समझ गया ना आप, तो फिर क्या अच्छा, it means depend करता है किस पर, यूनिट्स। मैं आपको यूनिट्स बोल दूं तो यूनिट्स पर डिपेंड करता है कि कितना यूनिट्स आप बेचोगे। अब दूसरा क्वेश्चन सबसे, ये आ गया ना बेटे, दूसरा ये दस हजार से कितना हो गया, बाईस हजार, क्या ये बढ़ा? परसेंटेज बोलो, क्या ईबीआईटी बढ़ा? दस हजार नहीं, बाईस हजार माइनस दस हजार हो सकता है ना, कोई दिक्कत नहीं है। एक सौ बीस परसेंट, ये साठ परसेंट कैसे निकाला? चलो ना लिखते हैं ना, यही तो है leverage. Sir second point, calculate percentage change in इसमें ईबीआईटी। तो पहले किसकी बात कर ले, बिजनेस ए, बोलो कैसे निकाला, बाईस माइनस दस, नहीं मैं बाईस माइनस दस लिखूंगा, बाईस माइनस हजार दस हजार डिवाइडेड बाय दस हजार इंटू हंड्रेड, एक सौ बीस परसेंट। इस पे शक क्यों हो गए जाता मुझे, तो बीस तो अजीब सा लगता है बिल्कुल।
सोलह हजार माइनस दस हजार डिवाइडेड बाय दस हजार इंटू हंड्रेड। बोलो बीटा समझते हो? बीटा कभी आया था क्या? हाँ आया था यार, मैं भूल जाता हूँ कि मैं कॉस्ट ऑफ कैपिटल पढ़ाया हूँ। चलो रिवीजन भी किया है आप लोगों ने, कैसा था टेस्ट? <laughs> बीटा समझना, बीटा क्या होता था थोड़ा सा मार्केट और शेयर, अगर मार्केट दस परसेंट से बढ़ा तो शेयर बीस परसेंट से बढ़ा, बोलो बीटा कितना? मार्केट दस परसेंट से फ्लक्चुएट होता है तो उस कंपनी का शेयर ट्वेंटी परसेंट से फ्लक्चुएट होता है, तो टाइम्स में बताओ ना यार कि शेयर कितने टाइम्स फ्लक्चुएट होता है मार्केट की अपेक्षा, टाइम्स, टू टाइम्स, इसी को बीटा बोलते हैं। बीटा का मतलब याद करो, मैंने सत्यम वत्यम समझाया था कि यार मार्केट के मार्केट से कंपनी का शेयर कितना फ्लक्चुएट होता है, कितना आया था? टू टाइम्स। बताओ सेल्स बढ़ रहा है कितने से? बीस, तो इसका ईबीआईटी भी बढ़ा एक सौ बीस टाइम्स में बोलो, छह टाइम्स। कैसे निकाला? तो हिंदी में कैसे बोले? Change in EBIT divided by change in sales. Six का नाम है ऑपरेटिंग लेवरेज, इसी को बोलते हैं ऑपरेटिंग। ठीक है, पहले लिख लेते हैं। तो अब तीसरा स्टार फिर से लगाओगे, मैं बहुत ज़्यादा हवा में पढ़ा नहीं पाऊँगा इसको, भले ही आपको आता भी है, पर ये क्या क्या लिख रहे थे हम लोग? ऑपरेटिंग लेवरेज नहीं, और अच्छा वाला कैलकुलेट, हाँ calculate change, percentage change in to change, percentage change in EBIT तो निकाल लिया था हम लोगों ने, ये निकाल चुका है ना, ऑप्शन नहीं बचे, काट दिए तो बताया क्यों नहीं कि सर ये निकाल चुके हैं? छोटा सा काट दो, कोई बात नहीं। आपको क्या निकालना है? डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लेवरेज, इसको डीओएल बोलते हैं। सर हम डीओएल लिख सकते हैं कि एग्जाम में? डिग्री का मतलब टाइम्स में।
ठीक है, हाँ मैंने सुना भी था इग्नोर। ए, ए, ध्यान दे देता तो सबसे पहले बिजनेस एक ही बात, फॉर्मूला बोलो, percentage change P divided by percentage sales, बताओ कितना, एक सौ बीस डिवाइडेड बाय कितना आ गया, सिक्स टाइम्स। ऐसे बी का बताओ, साठ डिवाइडेड बाय बीस, थ्री टाइम्स। बोलकर बता सकते हो क्या सर? बिजनेस ए में ऐसा है, अगर सेल्स ना एक परसेंट से बढ़ेगा ना, एक परसेंट से प्रॉफिट छः परसेंट से, छः गुना ज़्यादा। और यहाँ कौन सा बिजनेस खरीदना है सीए साहब इतना बता दो। पर सीए साहब सुनो ना, पता नहीं मुझे ऐसा लगता है एक हज़ार भी बिकेगा भाई, भगवान ना करे इलेक्शन गड़बड़ और गड़बड़ हुआ तो एक हज़ार का सोचा कम भी हो सकता है, तो प्रॉफिट गिरेगा भी। अब सवाल है इसमें प्रॉफिट ज़्यादा जोर से गिरेगा, प्रॉफिट तो कम होगा यार, इसमें भी होगा इसमें भी, किसमें ज़्यादा जोर से कम होगा? ए में। इसमें प्रॉफिट कितने गुना ज़्यादा? सिक्स, और इसमें तीन। बताओ कौन सा बिजनेस खरीदूं, किसमें ज़्यादा रिस्क है? ए में। कितना? सिक्स टाइम। ये रिस्क ही है, बीटा भी तो रिस्क ही था। ओके हाँ जी, ये अभी सिर्फ बिजनेस रिस्क पढ़ाया हूँ। It mean सुनना ध्यान से। देखो मैंने आपको क्या बताया था, ये मान लो बहुत बड़ा पत्थर ऐसा नाम दिया था, इसको हाथ से मुंह नहीं कर सकते सर, इसका नाम बोलो ना, इसको बोलते हैं ईबीआईटी। और फिर हम यहाँ क्या लगा देते हैं, कुछ यूज करते हैं, फलक्रम बोलते हैं, फिजिक्स छोड़ो, इसको बोलते हैं फिक्स कॉस्ट। अब सुनोगे सुनोगे बेटे, बात यह है कि सेल्स के चेंज करने से ईबीआईटी कितना चेंज होता है वो डिपेंड किस पे करता है, फिक्स कॉस्ट पे। सेल्स को कितने परसेंट से चेंज किया था हमने, बीस, तो बोलो ईबीआईटी कितने परसेंट से चेंज हो गया था, एक सौ बीस। ये किसकी वजह से, फिक्स कॉस्ट। फिक्स कॉस्ट जितना ज्यादा रहेगा उतना यहाँ फ्लक्चुएशन।
ये डिपेंड करता है आपके इसमें आया हुआ क्वेश्चन सुनो, इसमें आया हुआ पहला क्वेश्चन मुझे एक्सप्लेन करके बताना। इसमें लिखा फिक्स कॉस्ट दो धारी तलवार होती, समझाओ, हिंदी में बोल रहा हूँ सिंपल। फिक्स कॉस्ट आपके स्कैनर में कल देख रहा था, दो धारी तलवार मतलब अच्छा कि बुरा, दोनों। समय अच्छा है तो अच्छा, समय खराब है तो खराब। तो दूसरा क्वेश्चन इसी में है, फिक्स कॉस्ट अच्छे समय का दोस्त हो, समझाओ, सिर्फ अच्छे समय का। इट मीन समय अच्छा है तो वो दोस्त, और समय खराब है तो दुश्मन, उससे बड़ा कोई नहीं, वो बर्बाद कर देगा आपको। तो ये अच्छा कि बुरा किस पे डिपेंड करता है? समय। <laughs> ऐसा लिखना मत, <laughs> उसका दिमाग घूम जाएगा पेपर चेक करने में। एक तो वैसे ही समझ में नहीं आ रहा, ऊपर से ये समय की बात। तो देखो अब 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 यहाँ पे आते हैं। मैं आपसे पूछ रहा था ऑफिस में आके कि बताओ कौन सा बिजनेस, आप बात घुमाओ मत, कौन सा खरीदो। ये बड़े इंटेलिजेंट होते हैं, वो ऐसे जवाब ही नहीं देते। आपको क्या लग रहा है कि सीए काम क्या करते हैं? सीए सिर्फ आपसे पूछते हैं और आप ही के जो बताते हो उसी को भी एक प्रेजेंटेशन देके आपको ही वापस वही चीज़ आपको बता देते हैं। सिंपल सी बात है। <laughs> आपको ऐसा लगता है क्या मिला? कुछ भी नहीं मिला आपको। <laughs> बस वो प्रॉपर प्रेजेंटेशन के साथ करते हैं। तो आपसे पूछेंगे, लगता क्या आपको, क्या करोगे बिजनेस बढ़ाओगे कि कम करोगे? आप जवाब तो देना पड़ेगा, सर मैं लग रहा है बढ़ेगा, बस यही तो चाहिए था हमको। अगर लग रहा है बढ़ेगा तो कौन सा? ए। अगर वो कहेगा नहीं सर पता नहीं अब देखेंगे, तो फिर कौन क्या बोलोगे? बी। आप, आप कभी भी हम लोग ऐसे जवाब नहीं दे सकते डायरेक्ट, हम उन्हीं का के माइंड से खेलेंगे और उन्हीं को जवाब दे देंगे। बदले में क्या मिलेगा? फीस। <laughs> पैसे। तो यहाँ कोई भी जवाब नहीं दे सकता। हाँ, लेकिन पूछा जाएगा, आप ये जरूर बता सकते हैं कि कौन सा ज्यादा रिस्की है, मुझे ये निकालना। ऑपरेटिंग फॉर्मूला याद रहेगा, change in EBIT divided by change in fix cost. जितना ज्यादा रहेगा तो ये और मूवमेंट हो जाएगा, सर ये तो टूट जाएगा। <laughs> ठीक है, तो आगे चलते हैं, लिखोगे example number two, example number two. अब आपका नंबर सेल्स रुपये माइनस वेरिएबल कॉस्ट थ्री परसेंट, बोलो कितना, दस हज़ार। कितना आ गया कॉन्ट्री, पंद्रह हज़ार। माइनस क्या करोगे, फिक्स कॉस्ट दस हज़ार ले लेते हैं, तो कितना जाए पाँच हज़ार। ये क्या आ गया, calculate DOL, degree of operating. निकाल सकते हो कि नहीं, सिंपल सर, आप अपने हिसाब से ले सकते हो ना यार, आप दस ले लो, बीस ले लो, पच्चीस ले लो, आपकी मर्जी, ये तो आपकी, आप ही निकाल सकते हो। इन्होंने दस परसेंट से बढ़ाया मान लो, आपने बीस परसेंट से बढ़ाया, तो क्या दोनों का डीओएल अलग अलग निकलेगा? नहीं यार, ये अभी हो जाए, जो बातें साफ हो वो अभी हो तो ज़्यादा अच्छा। आपने दस से बढ़ाया, आपने बीस से बढ़ाया, तो दोनों का डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लेवरेज अलग अलग निकलेगा कि एक जैसा? पक्का ना? अगर अलग अलग निकला ना, अलग अलग रहा है ना, चलो दस और बीस निकालो निकालो निकाला। <laughs> नहीं आप दोनों नहीं निकाल रहे भाई, जिसकी जो मर्जी वो निकाले, मुझे डीओएल चाहिए। दस बीस पच्चीस तीस जो लेना ले लो, लिखना पड़ेगा यार। देखो ये ना लेवरेज का फ्री का नंबर है, थ्री टाइम्स डीओएल मतलब ट्वेंटी से सर, आपने टेन से निकाला, एक ही आंसर आना है। हाँ मैंने कहा मना किया, मैं भी तो यही बोला था, आप लोग मान नहीं रहे थे। थ्री टाइम्स।
आ गया आंसर कितना आ रहा? Three times. ICAI कहता है टाइम पास मत करो, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी करो तो थ्री टाइम्स ही आएगा। तो ये चेंज वेंज क्या कर रहे हो, ऐसा बोले मत करो, एक फॉर्मूला है कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी। Sir ये डेरिवेशन, डेरिवेशन आपकी स्टडी मैट में दिया है इस बार इंस्टीट्यूट, आप डेरिवेशन में इंटरेस्टेड हो? ठीक है सर। <laughs> तो मैं फॉर्मूले को डिराइव करके नहीं बता रहा हूँ, आपके स्टडी मैट में डेरिवेशन है। थोड़ा सा अल्जे सर मैथ्स हमारा वैसे ही, पर फिर भी, फिर भी, फिर भी सुनो उन्होंने क्या फॉर्मूला, एक बार देख लो, देखने में क्या दिक्कत है। फॉर्मूला क्या था? अ, नहीं नहीं, चेंज वाला फॉर्मूला, चेंज इन ईबीआईटी। और चेंज इन ईबीआईटी कैसे आया था? अब देखो, मतलब एक हज़ार यूनिट था क्वांटिटी और आपने इसको बारह सौ लिया था, तो उन्होंने बोला क्वांटिटी वन, ये एक हज़ार ये बारह सौ। उन्होंने कहा क्वांटिटी वन, सुनना सुनना, into sales minus variable cost minus fix cost, ये क्या निकला? ईबीआईटी। कौन सा वाला ईबीआईटी? ये फिक्स वन नहीं, ये पूरा की पूरा ईबीआईटी है बाईस हजार। Quantity sales minus variable cost minus fix cost, ये कौन सा वाला ईबीआईटी? ये वाला। यहाँ क्वांटिटी या क्वांटिटी वन है, तो ये क्या डिफरेंस आया? सर ब्रैकेट लगाओ ना प्लीज। ठीक ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आई? ओके सर, ये समझ में आ गया। ये क्या निकला आपका? ईबीआईटी डिफरेंस। ये डिफरेंस डिवाइड कैसे करूँ, जल्दी से बोलो, इतना तो आता होगा। डिवाइड दस हजार, हाँ, Q S minus V minus F, ये क्या आ गया? चेंज इन ईबीआईटी एक सौ बीस। पर यार छः कैसे आया था? सिक्स आया था ना, छः कैसे नहीं? अच्छा चेंज इन सेल्स, हाँ मैं डी यू एल ही निकाल रहा हूँ, ये समझ में आ गया। चेंज इन सेल्स तो चलो और डिवाइड, और एक बार चेंज इन सेल्स कैसे आया था? Quantity one into sales minus quantity into sales divided by quantity into sales. इसको इंटू कर दूं तो पता है ये वाला शायद ऐसे ऊपर चला जाता है और ये वाला नीचे जाता है, और जब कट कुट के जो आएगा, मैं काटना नहीं चाहता, इतना टाइम है नहीं है हमारे पास, पर जो आएगा सुनो वो क्या है, quantity sales minus variable cost minus fix cost divided by quantity sales.
Quantity into sales minus variable cost. ये क्या आएगा? ईबीआईटी। नहीं, यहाँ कंट्रीब्यूशन आ जाएगा, ये अब उल्टा लिख दिया, यहाँ ऊपर क्या जाएगा कंट्रीब्यूशन और नीचे क्या जाएगा ईबीआईटी। ये कहाँ है आपकी बुक में? पहले जो था ना, पहले डेरिवेशन नहीं था, पहले जो एफएम का मॉड्यूल था उसमें अभी के मॉड्यूल में उसने डेरिवेशन भी करके दी। बच्चे परेशान करते, ये जरूरी है समझना। बच्चों को ऐसा लगता है contribution divided by EBIT main formula है, वो है ही नहीं है। मेन फॉर्मूला कौन सा है? चेंज वाला। यही तो कॉन्सेप्ट है चेंज वाला, और इसी से कौन सा वाला बना है? Contribution divided by. चलो sir contribution divided by EBIT ज़्यादा अच्छा, तो लिखोगे डी डी ओ एल आपने निकाला कितना आया? थ्री टाइम्स। उसको अब अच्छे से भी लिख ले कि एक बार। दूसरा formula D O L E C contribution divided by EBIT. D O L कितना निकला था आपका? थ्री टाइम्स। मीन्स का मतलब, मतलब तो लिखना पड़ेगा, मतलब इफ, इफ सेल्स चेंजेस लिख दूं बाय वन परसेंट देन क्या चीज PIT will change by आगे और लिखना ऑपरेटिंग रिस्क, रिस्क ड्यू टू किसकी वजह से, बिजनेस रिस्क किसकी वजह से, fixed operating cost, fixed operating. ठीक है, ये लिखोगे तो फिर बाद में पछताना पड़ेगा। <laughs> मैं दे दूं।
क्या लेवरेज का थोड़ा बहुत हिस्सा फाइनल में भी, पर वहाँ ये सब टाइम पास नहीं, वहाँ तो सीधा पूछूँगा बताओ भाई क्या कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी नहीं। अब इसको ना मैं रटवा भी देता हूँ, अब मैं क्या सारी दुनिया रटवाती, बताओ लेवरेज, ऑपरेटिंग लेवरेज किससे रिलेटेड है? फिक्स कॉस्ट। तो बोलो फिक्स कॉस्ट इन दोनों के, इन दोनों के बीच में है, तो फॉर्मूला क्या बना? कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी। रट लो, ऐसा क्या फर्क पड़ रहा है? फिक्स कॉस्ट है तो कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी। और चेंज वाला फॉर्मूला क्या था? Change in EBIT divided by change in, change in contribution और या चेंज इन सेल्स एक ही है, ये बात हो रही थी। तो सर दो फॉर्मूले हैं, चेंज वाले फॉर्मूला जस्ट अपोजिट हो जाता है। यस, अब फिर से बोलो, रटवा रहा हूँ सॉरी। ऑपरेटिंग लेवरेज का फॉर्मूला, ऑपरेटिंग लेवरेज मतलब किससे रिलेटेड? फिक्स कॉस्ट। फॉर्मूला क्या है? कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी। और दूसरा change in EBIT divided by change in sales, क्योंकि कंट्रीब्यूशन और सेल्स एक जैसा है, हो जाएगा याद। और एक फॉर्मूला यूज हुआ है, उसमें मार्जिन ऑफ सेफ्टी का यूज, एमओएस, याद है? अभी बताऊँ कि बाद में पहले दो चार क्वेश्चन कर लेंगे, तो दो चार क्वेश्चन झेल नहीं पाओगे वो। याद करना एमओएस यूज होगा मार्जिन ऑफ सेफ्टी कॉस्ट में, मार्जिनल कॉस्ट दे पीपी इंटू पीवी रेशियो, आगे लिखोगे दूसरा, पहला कौन सा, दो फॉर्मूले याद हो जाएँगे ऑपरेटिंग, दूसरा लिखोगे फाइनेंशियल लेवरेज। अब इसमें मैं डेरिवेशन वेरिएशन के चक्कर में ज़्यादा नहीं जाऊँगा, सीधी बात करूँगा और फिर कंबाइन खत्म। फाइनेंशियल लेवरेज रिस्क इसकी वजह से due to fixed finance cost, जैसे इंटरेस्ट ऑफ प्रेफरेंस डिविडेंड।
ठीक है, ओके। अब सुनोगे ध्यान, हो गया क्या? एग्जाम्पल के बिना काम ही नहीं देखोगे एग्जाम्पल। हम स्टार्ट कर रहे हैं EBIT। मान लो EBIT है यार, कितना ले लूँ, अस्सी हज़ार। EBIT है अस्सी, माइनस क्या करोगे इसमें इंटरेस्ट, और इंटरेस्ट ले लेते हैं सिक्सटी फोर थाउजेंड। तो ये क्या आ गया EBT, माइनस क्या कर दूँ टैक्स, टैक्स का रेट ले लेते हैं कितना, थर्टी परसेंट, बताओ कितना, चार हज़ार आठ सौ। तो जो आएगा उसका नाम क्या रहेगा, एटी, एटी बोलो ग्यारह हज़ार दो सौ। प्रेफरेंस डिविडेंड नहीं है अभी, डिवाइडेड बाय क्या कर दूँ, number of shares, number of shares है मान लो दस हज़ार, दस हज़ार कम हो ज़्यादा हो जाएगा, एक हज़ार ले लेते हैं। तो जो आता है उसका नाम रहता है EPS, कितना आ गया इलेवन पॉइंट। आगे लिखोगे if EBIT increases by 20%, calculate पहला डॉट परसेंटेज चेंज EBT, दूसरा डॉट परसेंटेज चेंज इन EPS। अब मेरी बात सुन लो, बिना पेन चलाए जवाब। EBIT के बढ़ने से EBT बढ़ेगा कि नहीं? हाँ, ये तो फिक्स है ना यार, बोलो बढ़ेगा कि नहीं? बढ़ेगा। अब सुनो, EBIT बीस परसेंट से बढ़ा रहा है तो EBT मान लो पच्चीस परसेंट से बढ़ गया, मान लो मन से लिखा है, तो सर EPS भी क्या पच्चीस परसेंट से बढ़ेगा कि ये दोनों अलग-अलग रहेगा? पक्का EBT के बढ़ने से EPS तो बढ़ेगा। मेरा कहना कि मान लो EBT, EBT पच्चीस परसेंट से बढ़ा तो EPS भी से ही बढ़ेगा। तो करके देख लेते हैं ना, चलो चलो करो करो। EBIT को हम प्रॉफिट को कितने परसेंट से बढ़ा रहे हैं?
बढ़ा के बता दूँ क्या? अस्सी। इंटरेस्ट तो सेम ही रहता है। ट्वेंटी टू पॉइंट फोर क्या चीज? ईपीएस twenty two point four answer आ रहा है, नया वाला ईपीएस आ गया ट्वेंटी टू पॉइंट फोर। और ईबीटी कितना आया था बेटे नया वाला? वो निकाला ही नहीं। <laughs> ईबीटी Thirty two था।
Thirty two thousand.
मेरा सिंपल सा क्वेश्चन है भाई, इसके परसेंटेज और इसके परसेंटेज, ये भी बढ़ रहा है ये भी बढ़ रहा है, दोनों एक ही परसेंटेज से बढ़ रहे हैं कि अलग अलग से? पक्का? कितने परसेंट से बढ़ा? टू टाइम्स। ये बीस परसेंट से कैसे आएगा देख लूँ क्या? Thirty two thousand divided by sixteen thousand divide, मतलब ये तो हंड्रेड परसेंट आएगा है ना? हाँ, इन्होंने टाइम से बताया, डिवाइडेड बाय ट्वेंटी। बोलो ये कितने परसेंट से बढ़ा? हंड्रेड परसेंट। और ये भी कितने परसेंट से बढ़ा? Hundred percent. एक इम्पॉर्टेंट क्रक्स हमको निकल के आया कि जिस रेशो में ईबीटी बढ़ता है उसी परसेंटेज में ईपीएस बढ़ता है। कुछ लिखवाने वाला हूँ ना मैं, पहला वो लिख लेते हैं। अगर प्रेफरेंस डिविडेंड ना हो तो एक कंडीशन क्या बोला था, जिस पहला परसेंटेज से क्या चीज़ ईटी अच्छी नहीं है आपके, आप उसी परसेंटेज से टू टाइम्स कैसे निकाला था भाई? डी एफ एल, इसको बोलते हैं डिग्री ऑफ फाइनेंशियल लेवरेज। वो बताया था परसेंटेज चेंज इन, मतलब कितना लिखा था, हंड्रेड डिवाइडेड बाय ट्वेंटी।
हंड्रेड डिवाइडेड बाई ट्वेंटी आया था ना आपका? हाँ, हंड्रेड डिवाइडेड बाई ट्वेंटी किया था। Percentage change in divided by क्या होगा? परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी। ऊपर क्या लिखूं? परसेंटेज चेंज इन ईपीएस, दोनों एक ही लिख लो। परसेंटेज चाहे ये लिखो चाहे ये लिखो, एक ही है। अगर मैं परसेंटेज चेंज इन ईबीटी लिखूं या फिर परसेंटेज चेंज इन ईपीएस लिखूं, एक ही परसेंटेज तो आता है। कितना आया? मतलब हंड्रेड डिवाइडेड बाय टू टाइम्स कैसे आया था? फाइव टाइम्स आ गया। अच्छा, डबल से बढ़ रहा, हाँ ये बोलना चाह रहे थे, ठीक ठीक। फाइव टाइम्स का मतलब लिख लेते हैं सर, मतलब आता है कि आता है ना भाई, आता है मतलब थ्री ऑफ फाइनेंस, हाँ रेशो का नॉलेज तो use. Five times means if EBIT changes by one percent, then क्या चीज? E T R S change by कितना परसेंट? Five percent, five percent. और मैंने कहा था मैं डेरिवेशन में जाऊंगा नहीं सीधा। और कौन सा लेवरेज निकाल रहे हैं हम लोग? फाइनेंस मतलब इंटरेस्ट, इंटरेस्ट ये है, इधर है इंटरेस्ट ये किस किस के बीच में? अस्सी हज़ार डिवाइडेड बाई सोलह हज़ार कर पाँच। तो उनका या तो ये फॉर्मूला यूज कर लो, या तो ये टाइम पास मत करो चेंज वाला, दूसरा वाला तो दूसरा वाला फॉर्मूला लिख लेते हैं, दूसरा formula degree of financial leverage के बीच में इंटरेस्ट ईबीआईटी, तो ईबीआईटी डिवाइडेड बाय।
तो हर एक लेवरेज के कितने पॉइंट है? दो फॉर्मूले हैं, दो फॉर्मूले ही याद रखो अभी, मतलब बीच में एक आध आएगा तो टेंशन मत। तो ये क्या आ गया, EBIT divided by EBT, और चेंज वाला फॉर्मूला इसको उल्टा कर दो, percentage change in EBT divided by percentage change in EBIT। Change वाला फॉर्मूला याद नहीं रहता है, मैं जानता हूँ अच्छे से। अच्छा इसकी भी बात करूँ, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीटी, उल्टा वाला फॉर्मूला, मतलब जो सीधा है एक्चुअल में, percentage change in EBIT divided percentage change in contribution बोल दो या सेल्स बोल दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अब सुनो ध्यान से, अगर मैं इसमें से माइनस कर दूँ क्या इंटरेस्ट, तो क्या आ जाएगा ईबीटी। अब कंबाइंड लीवरेज का मतलब इससे भी रिलेटेड और इससे भी रिलेटेड, तो फॉर्मूला क्या बनेगा, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीटी। यहां से सीधा यहां पहुंच जाओ, चेंज वाला formula, EBT divided by change in sales, ठीक है। तो ज्यादा कहानी नहीं सुनाऊं, ज्यादा अच्छा है, देखोगे कंबाइंड लीवरेज खत्म करते और फिर क्वेश्चन बनाना है, बस इतना ही था लीवरेज, बस उसका एप्लीकेशन आना चाहिए। भाई साहब सुनो होता क्या है, मतलब हद कर देते हैं बच्चे। सुन लो सुन लो, इतनी मेहनत से लीवरेज पढ़ाया हमने, और फिर मैंने कहा ये बताया, फिर मैंने कहा मान लो ईबीआईटी इंक्रीज हो जाती है ट्वेंटी परसेंट से, क्वेश्चन ये था, तो बताइए ईबीटी में कितने परसेंट का चेंज हो। तो बच्चे ना वाकई ट्वेंटी परसेंट से बढ़ा देते हैं, भाई वो नहीं पूछना है आपको, लेवरेज का यूज करना पड़ेगा ना। आप यहाँ इसको यूज करोगे ना फाइनेंशियल लेवरेज, कैसे निकलेगा फाइनेंशियल लेवरेज, अस्सी हजार डिवाइडेड बाय सोलह हजार कितना आएगा, फाइव, और फिर आपको ट्वेंटी इंटू फाइव आंसर कितना आएगा, हंड्रेड परसेंट। ये एप्लीकेशन करवाना पड़ेगा आपको। देखते पहले फाइनेंशियल लेवरेज, उसके बाद ब्रेक लेते हैं, अच्छा कंबाइंड लेवरेज उसके बाद ब्रेक लेते हैं, उसके बाद क्वेश्चन बनाएंगे। और क्वेश्चन भी मैं ऐसा बच्चों टाइप का नहीं करवाने वाला, अच्छे क्वेश्चन सेलेक्ट करके रखो। थर्ड कंबाइंड लेवरेज को बोला जाता टोटल। अब मैं यहाँ लिखवा नहीं रहा हूँ, मुझे बताते जाना क्या क्या लिखूं। पहला डॉट कंबाइंड लेवरेज मतलब risk due to, risk to operating, fix operating cost and fix finance and fixed finance.
फॉर्मूला अच्छे से लिख दो, ठीक है। अल्टीमेटली तो यही करना है ना सर। फॉर्मूला पहले चेंज वाला, पहला फॉर्मूला चेंज वाला बोलो। अब डिग्री ऑफ कंबाइंड लेवरेज को क्या लिखेंगे? इस ईपीएस एक ही परसेंटेज चेंज इन ईबी ऐसा लिख देता हूँ, नहीं तो उसको भी फॉर्मूला पीएस डिवाइडेड बाय दूसरा वाला हमारा शॉर्टकट वाला फॉर्मूला, कंट्रीब्यूशन मतलब सबसे ऊपर टॉप पर और सबसे नीचे ईबीटी, ठीक है। Degree of financial leverage, degree of operating leverage का फॉर्मूला क्या था? हाँ वो वाला फॉर्मूला, टेबल स्टेटमेंट वाला फॉर्मूला, डिग्री नहीं कंट्रीब्यूशन ये वाला, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय, एक था फाइनेंशियल लेवरेज का फॉर्मूला क्या था? IT divided by EBT. अगर इन दोनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये और ये कटेगा, तो फाइनली एक और फॉर्मूला निकल के आया। बोलो कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीटी तो लिख लिया, डीओएल इंटू डीएफएल, ठीक है। मेरे दिल की बात समझ, लिख तो वही रहा हूँ, ठीक। एग्जाम में क्वेश्चन आया था, दो नंबर इस पे मिलने वाले थे, दो आंसर शीट मेरे पास पहुंचाया था। अब वो एक ज़माना जब सी इंटर फाइनल में है नहीं, दो नंबर इस पे मिलने वाले थे, दो नंबर इस पे, दो नंबर इस पे। बच्चे ने ये सही किया, प्रॉपर दो नंबर मिला, कैलकुलेशन मिस्टेक हो गई। तो यहाँ जैसे 1.5 आना था तो 1.45 ऐसा कुछ कैलकुलेशन पे भी दो नंबर मिल सकते थे अगर वो ज़्यादा दिमाग नहीं चलाता, वो ऐसा वाला कुछ ये वाला फॉर्मूला कर लेता। बात समझना, एक होता है ऑपरेटिंग, एक होता है फाइनेंशियल, और एक कौन सा होता है कंबाइन। ये वाला सही है, इसमें कैलकुलेशन मिस्टेक हो गया, चल जाएगा, पर ये वाले पे दो नंबर मिल सकते थे अगर वो मल्टीप्लाई वाला नहीं लगाता तो।
हाँ, उसने तो मल्टीप्लाई लगाया तो इसकी वजह से इसका खेल खत्म हो गया। तो जो भी करना सोच समझ के करना। ब्रेक ले रहे हैं और ब्रेक के बाद हम क्वेश्चन बनाना स्टार्ट करेंगे और कोशिश करेंगे कि आज ही, आज तो नहीं होगा क्वेश्चन अच्छे। कितना बज रहा है अभी? एट फोर्टी वन। इतना नहीं है, सॉरी। तो पहला क्वेश्चन ले रहे हैं बस एट। लिखा the data relating to companies are as given. Share capital दिया है, ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर दिया है, नंबर ऑफ यूनिट्स दिया, सेलिंग प्राइस पर यूनिट पता है हमको, और फिक्स कॉस्ट दिया है, वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट दिया है, और आपको निकालना ऑपरेटिंग लेवरेज फाइनेंशियल। बिल्कुल आसान, पर इनकम स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा। चलो बना ले। पहला क्वेश्चन थोड़ा सा सिंपल ही लिया ताकि यार कॉन्फिडेंस। सबसे पहले मुझे अठारह लाख पंद्रह हज़ार इंटू दो सौ पचास माइनस कॉस्ट लाख दस जो आया उसका नाम क्या रहेगा? कॉन्ट्री। कितना आ गया? बारह लाख twenty six lakh five thousand minus क्या होगा? फिक्स कॉस्ट सात। अब जो आएगा वो क्या आ जाएगा? पी आई टी पाँच लाख माइनस क्या करोगे? इंटरेस्ट चार लाख का बारह परसेंट एट थाउजेंड थाउजेंड। अब जो आएगा उसका क्या रहेगा? E B T four lakh fifty thousand.
टैक्स की ज़रूरत भी नहीं। देखो सीधा सीधा पड़ता है। एक तो हमको निकालना ऑपरेटिंग लेवरेज, ऑपरेटिंग मतलब फिक्स कॉस्ट बीच में, फॉर्मूला क्या बना, और फाइनेंशियल लेवरेज मतलब इंटरेस्ट बीच में, PIT divided by EBT, और क्या बचा हमारा कंबाइन, या तो मल्टीप्लिकेशन या फिर दोनों को कवर होना चाहिए, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीटी। ठीक, चलो ये चले क्वेश्चन नंबर वन। क्वेश्चन नंबर वन, आ, इस बुक के सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन उठा के करवाऊंगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन पहले करते हैं। वो क्वेश्चन पहले क्यों लिया, उसकी वजह थी कि यार थोड़ा सा इजी क्वेश्चन हो। तो भाई ईबीआईटी दिया हुआ है, ईबीटी दिया हुआ है, पर इंटरेस्ट तो दिया नहीं सर, वो तो आ जाएगा ना यार। ईबीआईटी हमको मालूम है कितना, पंद्रह हज़ार सात सौ पचास, और हमको ईबीटी भी मालूम है सात हज़ार। इंटरेस्ट कितना हो गया एट सेवन। तो यार बीच में क्या होता है, इधर फिक्स कॉस्ट होता है क्या, है ना, फिक्स कॉस्ट, फिक्स कॉस्ट तो दिया, फिक्स ऑपरेटिंग कॉस्ट कितना, वन पॉइंट नहीं, one five seven five, one five seven five. तो ऊपर क्या जाएगा, कॉन्ट्री वन सेवन, कैलकुलेशन जब आ गया। पूछ रहा है calculate percentage change in EPS, अगर सेल्स पाँच परसेंट से बढ़ जाता है तो, तो सेल्स को कितने परसेंट से बढ़ाना है, पाँच। तो बोले ईपीएस में बताओ कितने परसेंटेज का चेंज, वही निकालना, पाँच से, हाँ, जिस रेशो में सेल्स बढ़ता है उस रेशो में कंट्रीब्यूशन बढ़ता है, ये तो पक्का है। कंट्रीब्यूशन पाँच परसेंट, कंट्रीब्यूशन पाँच परसेंट से बढ़ा था। हाँ भाई सब सही बोल रहे हो।
मुझे फाइनल आंसर करवा दूँ? ईबीटी में जितने परसेंटेज है ईपीएस में भी उतने ही परसेंटेज। Twelve point three seven. चलो हम अब समझा दो। तो पिछली बैच में जो बच्चे हैं ना, क्योंकि सेल्स को पाँच परसेंट से बढ़ाना है, कंट्रीब्यूशन को पाँच परसेंट वैसे करना ही नहीं था, क्योंकि वो इंस्टीट्यूट ये चाहता है कि ये चैप्टर पढ़ा है तो उसका यूज़ तो हो। और ईपीएस और सेल्स का जो लिवरेज होता है उसका नाम क्या होता है? ईपीएस सबसे लास्ट में, सेल्स सबसे ऊपर, कंबाइंड लेवरेज। तो बोले आप जो टाइम पास किए वो गलती से मत करना, उस पर एक भी नंबर नहीं मिलेगा। आपको सबसे पहले डिग्री ऑफ कंबाइंड लेवरेज निकालना है। फॉर्मूला आपको पता है क्या क्या है, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीटी। तो कंट्रीब्यूशन कितना है one seven divided by EBT कितना है सात हज़ार, बोलो कितना आ गया point four seven five times. अब दूसरा फॉर्मूला देखो डिग्री ऑफ कंबाइंड लेवरेज का, चेंज वाला, चेंज इन ईपीएस उल्टा कर लेते हैं ना, divided by change in sales, contribution या सेल्स एक ही बात है। और ये आपका निकला हुआ है two point four seven five, change in EPS आपको निकालना है, और चेंज इन सेल्स कितना दिया हुआ फाइव, तो five into two point four seven five करो, ट्वेल्व पॉइंट पर नंबर नहीं मिलेगा। मतलब यार ये पढ़ा है ना, ये हमारे काम का नहीं है। हम जैसा चल रहे थे हम वैसे ही चलेंगे। अगर मैं ये भी नहीं पढ़ाता तो आप तो वैसे भी निकाल लेते। इसका यूज करना है। मतलब सर पहले वाला, पहले वाले का खेल खत्म, उस पर नंबर नहीं मिलेगा, मैं पहले भी बोल रहा हूँ। और इस तो आपको लेवरेज का यूज करना है यार। कॉमन सेंस नहीं लग, कॉमन सेंस लगा रहे थे आप, आप वो बढ़ा दे रहे थे। एक्चुअल में मत बढ़ाओ, ऐसे करो ऐसे। ओके, मैं सोच रहा था आपको स्टार्ट करने से पहले बोला समझा दूँ सर, रुको समझा दूँ, रुको सर रुको। <laughs> मैं क्या कर <laughs> एक बात है, लेकिन कॉमन सेंस यूज हो गया आपका आंसर तो इतना ही आ रहा है ट्वेल्व पॉइंट थ्री हो गया। अच्छा वाला question, question number three, sales दिया, वेरिएबल कॉस्ट दिया, फिक्स कॉस्ट दिया, डेट दिया है, एक क्या मतलब होमवर्क कुछ है ही नहीं। कंबाइन एवरेज तो कैलकुलेटर में हो जाएगा, तो बताओ कितना है। कंबाइन मतलब सीधा ऊपर और लास्ट का नीचे। ईबीआईटी में, ईबीआईटी में फिक्स कॉस्ट जोड़ देंगे, कॉन्ट्री आ जाएगा थ्री पॉइंट सेवन फाइव। करने की जरूरत नहीं है, कोई होमवर्क नहीं है। अच्छा वाला क्वेश्चन करवाऊंगा ना आपको। ये क्वेश्चन पे जाइए, क्वेश्चन नंबर इलेवन, इलेवन, ये क्वेश्चन अच्छा। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या खास, इक्विटी शेयर कैपिटल दिया दस करोड़ और रिजर्व एंड सरप्लस है पंद्रह परसेंट डिबेंचर है, मतलब यार इंटरेस्ट तो आएगा। करंट लायबिलिटी है, फिक्स एसेट है, current asset, fix cost per annum, thank God ये दे दिया है आठ करोड़। एक्सक्लूडिंग इंटरेस्ट क्यों लिखा?
अगर वो नहीं लिखता तो फिक्स ऑपरेटिंग कॉस्ट अलग होता, फिक्स कॉस्ट अलग होता। आप जो फिक्स कॉस्ट लिखते थे कॉस्ट में, वो सिर्फ फिक्स ऑपरेटिंग कॉस्ट था, उसमें इंटरेस्ट रहता, उस, उसमें नहीं रहता। अगर मैं फिक्स कॉस्ट बोलूं तो फिक्स कॉस्ट का मतलब आप समझते हो फिक्स ऑपरेटिंग कॉस्ट, हालाँकि इंटरेस्ट भी फिक्स कॉस्ट होता है, वो सब मिलाकर फिक्स कॉस्ट होता है। खैर सर ये लिख दिया ना, टेंशन नहीं लेते। वेरिएबल कॉस्ट का रेशियो दिया 65%, टोटल एसेट टर्नओवर रेशियो याद करो, जब आप, जब आप रेशियो पढ़ रहे थे तो मैं, मैंने एक फॉर्मूला बताया था, जितने भी टर्नओवर रेशियो ऊपर turnover divided by total asset, और टोटल एसेट तो पता है तो टर्नओवर निकल जाएगा सेल्स। हाँ, इनकम टैक्स का रेट कितना है, 40%, और आपको निकालना EPS, operating leverage, financial leverage, combined leverage. करेंगे इस क्वेश्चन को, अगर इसको भी होमवर्क ले, ले लोगे तो फिर तो पूरा ही होमवर्क है, फिर तो खेल ही खत्म हो गया लीवरेज। तो सबसे पहले क्या निकालें, कितना भाई टोटल एसेट चालीस, चालीस पॉइंट फाइव, हाँ कम स्टेटमेंट भी बना ले क्या, ईपीएस वीपीएस वाला बहुत काम हो जाएगा। पहले आएगा सेल्स कितना, हंड्रेड सीआर, वेरिएबल कॉस्ट का रेशियो कितना है 65%, सिक्सटी फाइव सी आर आ गया। ये क्या आ गया भाई हमारा कॉन्ट्री, हाँ थर्टी फाइव माइनस क्या करोगे फिक्स ऑपरेटिंग कॉस्ट या फिक्स कॉस्ट लिखते हैं आठ करोड़, ईबीआईटी आ गया हाँ सत्ताईस, माइनस क्या करोगे इंटरेस्ट तीन, कितना आ गया थर्टी फोर, पीटी क्या नीचे जाने की ज़रूरत है नहीं, पर ईपीएस का क्या करोगे, करना ही पड़ेगा, माइनस टैक्स। अगर ना ईपीएस नहीं माँगता तो मैं यहीं ख़त्म कर देता स्टेटमेंट। टैक्स का रेट कितना है चालीस percent, nine point six zero, हाँ जी, बीस का पंद्रह परसेंट, तो सर चौबीस माइनस नाइन पॉइंट क्या आ गया हमारा? नहीं ना, अर्निंग आफ्टर टैक्स, ठीक है, नंबर ऑफ शेयर्स एक करोड़, एस भी यही आए। लेवरेज जरा बोलो, ऑपरेटिंग लेवरेज यहाँ आएगा, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी और ईबीआईटी डिवाइडेड बाय ईबीटी, तो निकालो। पीएस कितना आया था हमारा? Fourteen point, operating leverage point one point five, combine भी five. Question number sixteen, question number sixteen important है, ऐसे क्वेश्चन आते one point one two five. तो भाई साहब वेरिएबल कॉस्ट दिया, फिक्स कॉस्ट दिया, इंटरेस्ट दिया, फाइनेंशियल लेवरेज दिया, ऑपरेटिंग लेवरेज क्वेश्चन मार्क है, इनकम टैक्स का रेट मांग रहा है और ठीक है। तो कंपनी ए का इनकम स्टेटमेंट मैं बना रहा हूँ, कंपनी बी का आप बनाओ, कि मैं अलग अलग करवाना चाहता हूँ। कंपनी ए का मेरे साथ साथ ए क्या बना रहे हैं हम लोग? इनकम स्टेटमेंट। सेल्स कितना दिया है? अच्छा बाद में माइनस क्या दिया है? वेरिएबल कॉस्ट दिया है शायद ये इससे यहाँ क्या आ गया मेरा? सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस किया कितना है, बाद में सोच माइनस क्या करेंगे? फिक्स कॉस्ट क्या है, क्या बीस हज़ार, यहाँ क्या आ जाएगा मेरा, हाँ तो माइनस क्या इंटरेस्ट कितना हजार, यहाँ जो आया उसका नाम क्या रहा, पीटी मालूम है क्या? चलो कोई टैक्स निकाल लेते हैं, थ्री परसेंट आ गया मेरा, और ई टी आ गया, बस नंबर ऑफ शेयर ईपीएस की जरूरत नहीं, ये बन गया मेरा। अब यार इसमें कोई ना कोई तो लेवरेज दिया रहेगा, ये दिया, और ये किसके बीच में, इन दोनों के बीच में है, इसको यूज करेंगे। याद रखना यहाँ जो लेवरेज दिया उसको यूज, तो उससे कुछ निकलेगा। अब क्या निकलेगा वो तो भगवान ही। तो working note number calculation of, और ये कौन सा फाइनेंशियल, तो डिग्री ऑफ फाइनेंशियल लेवरेज का फॉर्मूला क्या था हमारा, ईबीटी। तो ये कितना दिया भाई फाइव, ईबीआईटी कितना है, ईबीआईटी, और इंटरेस्ट कितना है, ईबीआईटी माइनस बारह हजार, सॉल्व कर ही सकते। इससे क्या निकल के आने वाला है, यहाँ कैलकुलेशन ऑफ ईबी मालूम नहीं था आपको, पता था क्या? वाह, ईआईटी कितना आ गया पंद्रह हजार, ईटी तीन हजार, तो टैक्स नौ सौ, ये कितना आ गया इक्कीस सौ, क्या आ गया वर्किंग नोट पंद्रह हजार और बीस हजार जोड़ दें कितना थर्टी फाइव थाउजेंड, फिफ्टी सिक्स और ऐड कर देते हैं। कंपनी बी का बना लो, ये कितना आ गया एक लाख पाँच हजार, एक लाख पाँच हजार के बाद सिक्सटी थाउजेंड, फाइव हंड्रेड।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, इसका इनकम स्टेटमेंट मुझको चाहिए, बोर्ड पे है नहीं, वहीं से देख। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का इनकम स्टेटमेंट, फाइनेंशियल लेवरेज दिया होगा, जस्ट दिया तो फाइनेंशियल लेवरेज दिया होगा, उसका यूज कर आपकी बन जाएगा। सेल्स कितना, एक बार बता दो कि सेल्स कितना है, फोर्टी एट। ये आ गया हमारा ईबीटी, टैक्स वगैरह तो कर ही लिए, ये सब फोर्टीन हंड्रेड लास्ट में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में सेल्स दिया हुआ है फाइव लाख, वेरिएबल कॉस्ट कितना है फिफ्टी सिक्स परसेंट और फिक्स कॉस्ट कितना है छः। बोले डेट है आपके पास फोर्टी फाइव लाख और इक्विटी है फिफ्टी फाइव लाख। आर ओ आई निकाल, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। चलो तो पहले वही नहीं, पहले एक इनकम स्टेटमेंट बना ले क्या, तो, तो पड़ती है, बनाना ही पड़ेगा आर ओ आई के लिए। हम पहले बना रहे जहाँ तक बन सकते। सेल्स है फाइव लैक्स, माइनस क्या करें, वेरिएबल कॉस्ट कितना परसेंट है, फिफ्टी सिक्स, सेवेंटी फाइव लाख का फिफ्टी सिक्स परसेंट, लैक्स। अब जो आएगा उसका नाम क्या रहेगा, कंट्रीब्यूशन। कंट्रीब्यूशन कितना आया, इस क्या करोगे, फिक्स कॉस्ट लाख, दस लाख क्या आ गया हमारा, एटी। इंटरेस्ट है क्या, माइनस इंटरेस्ट, हाँ चार लाख पाँच हज़ार, फाइव थाउजेंड। टैक्स नहीं देख लेते क्या क्या मांग रहा है। पहले में क्या बोल रहा है, आर ओ आई, फिर बोल रहा है क्या ये फेवरेबल फाइनेंशियल लेवरेज है, फिर बोल रहा है कि अगर इंडस्ट्री जिसका कैपिटल टर्नओवर इतना है तो बताइए हाई है या लो। तो एक चीज़ बहुत अच्छे से बन ये वाली ऑपरेटिंग फाइनेंशियल और कंपाउंड, इसमें तो कोई रोक नहीं सकता। अगर सेल्स बढ़ जाएगा दस परसेंट से तो बताओ ये भी, ये भी बढ़ जाएगा। What level of sales that EBT of the firm will be equal to BEP? EBIT increase होगा ट्वेंटी परसेंट से तो बताओ ईबीटी में ये भी बन जाएगा। सवाल बस इतना है कि इधर का तीन काम कर लेगी पहले। ROI return on capital employed या रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का फॉर्मूला, हाँ EBIT divided by capital employed, ये तो हमने दो तीन जगह किया है, तो चलो पहले काम करें। कितना, सत्ताईस लाख डिवाइडेड बाय सौ लाख। हाँ यार ये इक्विटी क्या करें, पहले ही करना है। क्या कैपिटल एम दस लाख नेटवर्क इक्विटी टैक्स सत्ताईस, ये सत्ताईस परसेंट आप कितने पर कमा रहे हो, डेट के पैसों पे कि इक्विटी के पैसों पे कि दोनों पर? आप हो डेट, आप हो इक्विटी, मैं दोनों का लिया पैसा और उस पर मैं कितना परसेंट कमा रहा हूँ, सत्ताईस। Point number two, does it have favourable financial leverage? Answer क्या आएगा, Does it have favourable financial risk? तो बच्चों को ऐसा लग रहा है यार ये लेवरेज वगैरह कुछ मांग रहा, वो लेवरेज वगैरह कुछ नहीं मांग रहा। लेवरेज फाइनेंस का मतलब क्या होता है? डेट। कैसे पैसे लिया था मैंने? हाँ कितना लिया था? 45। और ये तो इक्विटी वाले हैं। आपसे कितने पे लिया था? तो वैसे पे कितना कमा रहा हूँ? 27। क्या ये फेवरेबल है? ये है। हाँ, 9 से पे लेकर 27 कमा रहा हूँ ना, 27 ये बस, तो आंसर है। तो सर ये बात है क्या? हाँ कुछ बात ही नहीं थी, आंसर आएगा यस। अब लिखे कहानी, क्या लिखोगे? R O I, yes, R O I, R O I कितना कमा रहे थे? 27% is more than cost of debt, क्योंकि कितना आया था? अब ज़्यादा अगर दिमाग चला रहे हो, नहीं सर आफ्टर टैक्स लेना चाहिए ऐसा बोल रहे होगे, मैं कुछ नहीं कर सकता, वैसे लिखा हुआ वो लैंग्वेज। ठीक है, चलिए आगे। तो the firm belong to industry whose capital turnover ratio, capital turnover ratio का फॉर्मूला क्या है? टर्नओवर डिवाइडेड बाय कैपिटल, चलते टर्नओवर कितना है? टर्नओवर कितना है? कैपिटल है 100, ये कितना आ गया? 0.75। तो बताइए हाई है कि लो? लो। इंडस्ट्री का कितना है? 3, हमारा तो लो है, तो लिख लेते फर्म हैज कैपिटल टर्नओवर। आप वो काम करें इसमें आप जिसके लिए बने हो, ऑपरेटिंग फाइनेंशियल और कंबाइंड लीवरेज निकाल रहे हो।
One two two one point eight one point यहाँ तक। अगर सेल्स बढ़ता है दस परसेंट से तो बताइए ईबीआईटी सवाल है कि कौन सा लेवरेज यूज ऑपरेटिंग। तो इसको लिखोगे कैसे? आपको सेल्स बढ़ाना नहीं, आपको लिखना degree of operating leverage, change in divided by change sales. आपको क्या डीओएल मालूम है? सर हमको ये मालूम है और ये बता रहा है तो इसका चेंज पूछ। ऐसा सेल्स बताइए जिसपे ईबीटी जीरो हो जाए। बनाना क्या, सीधा बीपी मांग रहा है, तब आंसर क्या जाएगा? नहीं सेल्स पूछ रहा है तो बीपी नहीं होगा। सुनना ध्यान से, आप जुगाड़ लगाते हैं, बैक कैलकुलेशन से चलते हैं। हाँ बनाना पड़ेगा, वो फॉर्मूला बनाना पड़ेगा ना हमको सबसे पहले। यहाँ से ऐसे लिखोगे ना जीरो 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 तो उसका दिमाग घूम जाएगा किया क्या है करके, इसलिए मैं यहाँ पहले सोच इसको जीरो रखना है। टैक्स क्या रखे?
टैक्स नहीं।
ये तो इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट चार लाख पाँच हज़ार, यहाँ भी क्या जाएगा चार लाख पाँच हज़ार। फिक्स कॉस्ट तो फिक्स है छः लाख, यहाँ कितना जाएगा दस लाख पाँच हज़ार, जो कि फोर्टी फोर परसेंट हो जाएगा। That's it. अब इसको बनाएंगे कैसे? कोई फॉर्मूला नहीं लगा रहे, सीधा क्या करते हैं, इंटरेस्ट प्लस फिक्स कॉस्ट जो भी आएगा डिवाइडेड बाई क्या करेंगे फोर्टी फोर परसेंट। आपको ये ओवरऑल बीईपी पढ़ा है ना, ओवरऑल बीईपी क्या होता होगा, ऑपरेटिंग बीईपी क्या होता है?
तो फिक्स कॉस्ट रिकवर हो जाए तो फॉर्मूला क्या होता था? Fix cost divided by PV ratio. अगर मैं कहता हूं कि ये दोनों रिकवर हो जाए तो क्या हो जाएगा? Fix cost plus interest divided by PV ratio. वही तो किया है आपने, तो डिवाइडेड बाय 44% मारा है। मैं डीप में नहीं जा सकता, सीधा सीधा है। मैंने ये भी बता दिया, मैं सीधा फॉर्मूला लिखा रहा हूँ। बीपी है, ओवरऑल बीपी बोलते हैं, ठीक। हाँ, ये है ओवरऑल बी। और ओवरऑल में दोनों ही चीजें आती है, आप अच्छे जानते हो, एक फिक्स कॉस्ट भी आता और एक इंटरेस्ट भी आता, और पीवी रेशो नीचे लिखना है, इसका फॉर्मूला आपको अच्छे से आता है। बस लिख point number fix cost plus interest PV cost कितना था? छः लाख प्लस चार लाख पाँच हजार। पीवी रेशो कितना आया था? फोर्टी फोर पर कितना? टू ई बी आई टी और ईबीटी बोलो कौन सा वाला? फाइनेंशियल लिवरेज। तो यहाँ फाइनेंशियल लिवरेज को यूज करोगे और परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी नहीं EBT divided by change in IT. ये मालूम है हमको one point one eight, twenty three point. बस अच्छा क्वेश्चन था, हर चीज़ का एक बार कैसे आया ये आ गया नहीं है। फाइनेंशियल लिवरेज पता है हमको, परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी दे दिया है twenty, twenty into one point one eight. सात क्वेश्चन और देख ले, अच्छा क्वेश्चन एग्जाम में आया था जनवरी 2021 में, क्वेश्चन नंबर 26 और आया था 10 नंबर। क्यों ना एक बार टेस्ट हो जाए।
और मैं इस बार प्रॉपर टाइम दे रहा हूँ। दस नंबर का क्वेश्चन है, इंस्टीट्यूट का क्वेश्चन है, दो हज़ार इक्कीस में आया है, आपको टाइम भी वैसे ही मिलना चाहिए। अठारह मिनट का टाइम है, पढ़ना है। वो था प्राइस अर्निंग रेशियो, ठीक है। तो अभी आज हम लोग क्लास ओवर करेंगे और कल बड़े मुश्किल से एक दो घंटे में पूरा ख़त्म हो। होमवर्क चाहिए क्या? नहीं तो कल तो लास्ट क्लास है, कल तो मैं दूंगा ढेर सारा होमवर्क, लेवरेज ख़त्म कर देना, ठीक है।